हे गाइस, ये video में जो है हम लोग छोटा छोटा तो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे, मेरा ओपिनियन भी देंगे जो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो redmi 9 जो है अमेजन के ऊपर लॉन्च हो गया। ये फोन का 4 GB RAM plus 64 GB के लिए आपको देना पड़ेगा 9000 रुपये एंड ये 31 अगस्त से सेल में आ जाएगा। तो इसके बारे में मेरा ओपिनियन जानने को मिलेगा। इसका अलावा Nokia 5.3 launch हुआ, ये भी अमेजन के ऊपर ही लॉन्च हुआ, ये जो है 14,000 रुपये में लॉन्च हुआ। तो ये फोन के बारे में मेरा ओपिनियन जानने को मिलेगा। ये 1 सितंबर में सेल में आएगा। तो ये दो फोन के बारे में मेरा जो ओपिनियन है आपको तो जानने को मिलेगा, बहुत ही हेल्पफुल होगा ये video आपको, क्योंकि मेरा ओपिनियन के साथ साथ मैं ऐसा कुछ डेटा दूंगा जो आपको बहुत ही अच्छा भी लगेगा एंड काइंड ऑफ ये जो video काफी हद तक आप टेक न्यूज की तरह आप बोल सकते हैं। तो ओवरऑल video देखते रहिए, आशा करता हूँ आपको video अच्छा लगेगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे redmi 9 के बारे में। तो redmi 9 जो है काफी अच्छा प्राइस में लॉन्च हुआ। ओवरऑल अगर देखा जाए तो 4 GB RAM 64 GB internal के लिए 9000 रुपये एकदम बेस्ट प्राइस है। अगर आप देखेंगे इस टाइम में Realme का C12 जो है 3 GB RAM 32 GB के लिए हम लोगों के पास ले रहा है 9000 रुपये, तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये मोर बेटर है। बट अगर आप इधर देखेंगे इसका स्पेसिफिकेशन में आपको HD+ resolution का डिस्प्ले मिलता है, MediaTek का Helio G35 इधर भी प्रोसेसर देखने को मिलता है, कैमरा इधर डुअल कैमरा देखने को मिलता है, प्राइमरी 13 मेगापिक्सल, सेकेंडरी 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग सेंसर, फ्रंट में 5 मेगापिक्सल का कैमरा है, 5000 मिली एम्पियर की बैटरी है। बट इस बार जो है मेरे को एक चीज़ अजीब लगा, नॉर्मली जो है रियल जो Redmi Xiaomi है टाइप सी के साथ हर एक फ़ोन में आपको चार्जिंग पोर्ट देता है, वो आपको 8000 रुपये की फ़ोन लो या 50,000 रुपये की फ़ोन लो। बट ये फ़ोन में फिर से माइक्रो USB में आ गया, ये क्यों किया ये मुझको पता नहीं, बट इधर आपको माइक्रो USB port देखने को मिलेगा, क्विक चार्ज का कोई सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, 10 वाट का चार्जर आपको इनबॉक्स देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल 9000 रुपये में ठीक है, but as a Redmi brand को देखा जाए तो आज के दिन में जो कंडीशन है उस कंडीशन में ये फोन का 8500 रुपये अगर प्राइस होता तो और भी अच्छा होता था। ये प्राइस एकदम और भी मैंने क्या बोलूँ जस्टिफाइड प्राइस बोल सकता हूँ ये फोन के लिए, redmi 9 के लिए। क्यों? देखिए अगर आप देखेंगे 9000 रुपये से 10,000 रुपये जाएंगे, मतलब 1000 रुपये ज़्यादा देंगे तो आपको Redmi का ही redmi 9 prime मिल रहा है। बट 1000 रुपये ज़्यादा देने पर आपको क्या क्या बेटर मिल रहा है। सबसे पहला display, full HD+ resolution का डिस्प्ले मिल रहा है जस्ट 1000 रुपये ज़्यादा देने पर। सेकंड आपको क्या मिल रहा है, परफॉर्मेंस, MediaTek का Helio G80 मिल रहा है, जो MediaTek Helio G35 का 3x better performance आपको देगा, मतलब बहुत ही अच्छा आपको परफॉर्मेंस मिलेगा। तीसरा क्या मिलेगा इधर आपको, तीसरा जो मिलेगा वो है इसका कैमरा। ओवरऑल जो अगर कैमरा देखेंगे, कैमरा में अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलता है, उसका साथ आपको मैक्रो सेंसर भी देखने को मिलता है, ये सेम 1000 रुपया ज़्यादा के अंदर। तो तीन तीन मेन चीज़ आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा इधर प्रोबेबली मुझको जो पता है इधर फास्ट चार्ज का सपोर्ट है, बट इनबॉक्स दे 10 वाट का एडाप्टर दिया गया, तो आपको अलग से अगर फास्ट चार्ज एडाप्टर की बाई करते हो तो वो आपको इधर क्विक चार्ज का आपको सपोर्ट भी मिल रहा है। तो ये सब देखते हुए मेरे को जो लगता है 8500 रुपये होता तो अच्छा होता था redmi 9 का प्राइस, बट जो प्राइस में लॉन्च किया ये अच्छा है। बट अगर आप अभी गूगल में जाकर redmi 9 just search करो, जिस लेवल का कॉन्फ्यूज आपको क्रिएट करेगा ना ये आप देख लेना। इसको लेकर मेरा video है Realme and Redmi Xiaomi जो है ये कंफ्यूज मेनली क्रिएट कर रहा है। मतलब अगर आप redmi 9 ये देखेंगे, ये जो है टेक्निकली ग्लोबली redmi 9 सी नाम से जाना जाता है और redmi 9 prime जो इंडिया में है वो असल में ग्लोबली redmi 9 नाम से जाना जाता है। तो इसके लिए जो है बहुत ही ज़्यादा कॉन्फ्यूज क्रिएट कर रहा है, तो इसको जो है बंद करना चाहिए Xiaomi and Realme को। ये चीज़ सबसे पहला गया। तो video का बाकी पार्ट में जाने का पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो मैं samrat आशा कर रहा हूँ आपको video काफ़ी अच्छा एंड हेल्पफुल होगा। video अच्छा लगने पर video में एक लाइक देकर हम लोग को 50 लाइक करके फील कर दीजिए। कुछ भी जानना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जाओ, कमेंट करो, कमेंट का आंसर मिल जाएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको दबा देना, तो इस तरह video का फ्यूचर नोटिफिकेशन आपको हर एक मिलते रहेगा। तो नेक्स्ट अगर हम लोग नोकिया के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले एक ही चीज़ बोलूंगा, नोकिया को जो है इंडिया में स्मार्टफोन लॉन्च करना बंद कर देना चाहिए। मतलब नोकिया को इंडिया से निकल जाना चाहिए, मतलब नोकिया को इंडिया का जरूरत नहीं है। एक बात, 14,000 रुपए में nokia 5.3 launch किया HD+ resolution के डिस्प्ले के साथ, ना है क्विक चार्ज का सपोर्ट, ना है 48 मेगापिक्सल का कैमरा। रियल 14,000 रुपए की फोन है, HD+ resolution है। इधर प्रोसेसर क्या है, स्नैपड्रैगन 665, और आज के दिन में 14,000 रुपए अगर देंगे तो आपको स्नैपड्रैगन 720G मिल रहा है, बहुत ही बेटर आपको प्रोसेसर उधर मिलता है। बट इधर देखो स्नैपड्रैगन 665 की सब्जी जी रहा है नोकिया इस बजट में। नेक्स्ट अगर आप इधर देखेंगे कैमरा में मिनिमम एक अल्ट्रा वाइड लेंस 8 मेगापिक्सल होता है, वो भी नहीं दे पाया, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस दिया। 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर नहीं है, 12 मेगापिक्सल इधर है। 48 मेगापिक्सल का अगर कैमरा सेंसर होता तो जो पिक्सल बिनिंग में 12 मेगापिक्सल में जो फोटो आता था ना ये कैमरा के साथ, ये फोन के साथ, वो बहुत ही बेटर रहता था। बट वो चीज़ भी आपको इधर देखने को मिलेगा। नो फास्ट चार्ज, 4000 मिली एम्पियर की बैटरी है, बट आपको फास्ट चार्जर जो है वो भी देखने को नहीं मिलेगा। तो क्यों लेंगे ना 14,000 रुपए देकर ये फोन क्यों लेंगे, वही आप लोग बताओ। मतलब ये जो है नोकिया जो ये एंटी चाइना सेंटीमेंट इसका इस्तेमाल नहीं किया। नोकिया वालों को ये एक तो बहुत दिन से गायब था, आया तो आया, ऐसा फोन लॉन्च किया, कोई इधर आपको अच्छा चीज देखने को नहीं मिलेगा। एंड नोकिया वालों ने सिर्फ और सिर्फ खुद का रेवेन्यू के बारे में सोच रहा है, खुद का कैसे फायदा है उसके बारे में सोच रहा है, कंज्यूमर के बारे में कुछ नहीं सोच रहा है। कंज्यूमर के बारे में अगर मिनिमम सोचता तो इस तरह से फोन लॉन्च नहीं करता था। ये फोन का प्राइस मैक्सिमम टू मैक्सिमम 10,000 रुपये होना चाहिए, उसके ऊपर का फोन नहीं है ये फोन। मतलब एंटी चाइना सेंटीमेंट के अंदर कुछ भी लॉन्च कर देगा ले लेंगे, ये तो कभी नहीं हो सकता है। अच्छा फोन लॉन्च होगा तो ऑब्वियसली हम लोग अच्छा बोलेंगे, बट इस तरह का फोन लॉन्च करेगा तो कोई अच्छा नहीं बोलेगा। तो मेरा तरफ से तो एक ही क्लियर रिकमेंडेशन है, ये फोन से दूर में रहेंगे तो ही आपके लिए अच्छा है। 14,000 रुपये में अमेजोन में मिल रहा है, बट फिर भी अगर लेना चाहते हो तो आपके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं। तो ये है दोनों इन्फॉर्मेशन। I hope आपको ये video काफी अच्छा हेल्पफुल हो। video अच्छा लगने पर video में एक लाइक देकर हम लोगों को जो 50 लाइक टारगेट रखा गया ये video का वो जरूर फिल कर दीजिए। कुछ भी जानना है तो नीचे कमेंट सेक्शन है, जाओ कमेंट करो, कमेंट का आंसर आपको मिल जाएगा। एंड चैनल में नए पर चैनल सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको दबा देना, तो इस तरह video मिलता रहेगा। फिर एक नया video में मुलाकात रहे, तब तक के लिए stay safe, tata bye bye and जय हिंद।